सो हाय गाइस, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Past Pages Stories by Harish. So आज के वीडियो में बात करने वाले हैं स्पेन के बारे में, क्या नए ट्रैवल रूल्स हैं और पूरा एक्सप्लेनेशन दूंगा आपको उसके बारे में। तो गाइस आपको बनना है वीडियो में एंड तक, बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है आप जहां भी होंगे, जैसे भी होंगे, सेफ होंगे। तो गाइस ये वीडियो पर्टिकुलरली स्पेन के लिए है। मुझे पता है स्पेन के रिगार्डिंग देखने वाले लोग जो है वो बहुत कम हैं, मेनली जो ऑडियंस है हमारी माल्टा के रिगार्डिंग है। लेकिन गाइस स्पेन यूरोपियन यूनियन का पार्ट है और क्या नए रूल्स स्पेन ला रहा है फॉर इंडियंस, वो एज अ एडवाइज़र मेरे लिए बताना आपके लिए यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो गाइस अगर बात करें सिक्स सितंबर 2021 से स्पेन ने अनाउंस किया कि वो इंडियंस के लिए ओपन करेंगे अपने बॉर्डर्स, और उन्होंने ये भी अनाउंस किया कि वो अपने कॉन्सुलर सर्विसेज इंडिया में या VFS सेंटर्स इंडिया में रीओपन करेंगे। इसका मतलब जो लोग लॉन्ग स्टे वीज़ा की कैटेगरी में फॉल करते हैं या जो लोग हेल्थ प्रोफेशनल्स हो गए, डिप्लोमेट्स हो गए, स्टूडेंट्स कैटेगरी के लीजिए, या वो कैटेगरी जिनमें उनका वहाँ जाना ज़रूरी है, लाइक फैमिली पर्सन, मतलब उन्हें अपनी वहाँ जाने का जो रीज़न है वो एक बार प्रूव करना होगा। इन सभी कैटेगरी वाले लोगों के लिए जो कि अर्जेंट कैटेगरी हो गई एक तरीके से और लॉन्ग स्टे कैटेगरी, इन सब के लिए उन्होंने वीज़ा सर्विसेज ओपन की थी। इसके बाद गाइस उन्होंने ये बताया था कि हम किन किन वैक्सीन्स को अप्रूव कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप as a Indian Spain enter कर रहे हैं तो वहाँ की अप्रूव्ड वैक्सीन आपके पास डुअल डोज आपको लगी हुई होनी चाहिए और उसको 14 डेज़ मतलब हो गए हों। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको वैक्सीन के नाम बताता हूँ। गाइस सबसे पहले हमारी जो कोविडशील्ड है वो अप्रूव्ड है। इसके अलावा चार E M A approved vaccine है जिनका नाम है आस्ट्राजेनेका, मॉडर्ना, फाइज़र और जॉनसन, और दो और वैक्सीन है जो कि है सिनोवैक और सिनोफार्म। तो अगर आप इनमें से किसी भी एक वैक्सीन के दो डोज ले चुके हैं तो गाइस ये आपके लिए एक अच्छी बात है क्योंकि आप वहाँ एंट्री ले सकते हैं और डुअल डोज लिए हुए आपको 14 डेज़ हो गए हों। तो वैसी नंबर वन कंडीशन अगर आप एज ए इंडियन स्पेन में एंटर करना चाहते हैं। इसके बाद गाइस उन्होंने एक और चीज़ कंपल्सरी रखी है जो कि है हेल्थ इंश्योरेंस। एक ऐसा हेल्थ इंश्योरेंस जो आपका पूरा कवरेज रखेगा। अगर आपकी ट्रिप कैंसिल हो जाती है तो गाइस उसमें आपको ट्रिप कैंसिलिंग कॉस्ट जो है वो बहुत कम बियर करनी रहेगी, और अगर आप किसी भी हेल्थ डिफ़िकल्टी का सामना करते हैं तो गाइस उससे भी आपकी हेल्प वहाँ हो जाने वाली है। आगे बात करें गाइस उन्होंने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट मांगा है। गाइस अब वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जो है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ होनी चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स होने चाहिए जिसमें हो गया जैसे कि आपका नाम, सरनेम, कौन रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, किसने आपको वैक्सीन लगाई है, name of vaccine, place of issue, date of issue, type of vaccine, ये सब जो है वो वहाँ आपको मेंशन होना चाहिए वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट में, जो हमारे इंडियन वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट में ऑलरेडी मेंशन होता है। तो इस इन्हीं डॉक्यूमेंट के साथ आपको एक हेल्थ कंट्रोल फॉर्म भी फिल करना पड़ेगा, जो कि आपको फिल करना पड़ेगा या तो स्पेन हेल्थ कंट्रोल की ऑनलाइन वेबसाइट से, पोर्टल से, या फिर एक ऐप आती है उसके थ्रू आपको अपना हेल्थ कंट्रोल फॉर्म फिल करना रहेगा, जिसमें आपकी नॉर्मल सी इंफॉर्मेशन होगी हेल्थ रिगार्डिंग और आपके रिगार्डिंग। ये जो फॉर्म है इन पेपर नहीं आएगा, ये जो फॉर्म है आपको डिजिटली फिल करना पड़ेगा ऐप के थ्रू या पोर्टल के थ्रू, और आपके पास जो in the end Q R code आएगा वो आपको एयरपोर्ट पे दिखाना रहेगा, और जो नॉर्मल सिक्योरिटी चेक्स होते हैं वो आपके होंगे। तो गाइस ये जो है सारे डॉक्यूमेंट्स और कुछ क्यू आर कोड आपको तैयार करने रहेंगे अगर आप स्पेन जा रहे हैं तो। तो गाइस मैंने ये आर्टिकल पढ़ा, ये पढ़ा है मैंने Schengen visa news info dot com पे, और मुझे काफ़ी अच्छा आर्टिकल लगा कि गाइस इन्होंने जो पूरा एलोबरेशन किया है, जो पूरा एक्सप्लेनेशन किया है, वो काफ़ी अच्छे और सरल शब्दों में है। और इससे हम ये देख पा रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन कैसे अपने आप को रीओपन कर रहा है for others, for Indians and for whole world. ये था आज का छोटा सा वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको आज की इस वीडियो से थोड़ी सी हेल्प मिली होगी, थोड़ा सा आइडिया मिला होगा कि what is the strategy of European Union in terms of reopening borders for Indians. उम्मीद है हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते रहेंगे रियल टाइम नोटिफिकेशन। हम मिलेंगे किसी ऐसे ही अगले अच्छे इन्फॉर्मेटिव महत्वपूर्ण वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।